नमस्कार आप देख रहे हैं पमार्थावास खबर लखीमपूर खीरी से अठारवा उननिस अगस्ति की रातरी में थाना हैदराबाद छेतरा अंत्रगत ग्रामायोध्यपूर से एक सूशना प्राप्थुई की मंगल पुत रामपाल निवासी ग्रामायोध्यपूर थाना हैदराबाद जनपत खीरी की किसी अग्याद व्यक्ती द्वारा गरदन पर धारदार हतियार से वार करके हत्या कर दी गई है इस समद में थाना हैदराबाद पर मुकदमा पंजिकरत किया गया घटना का सफल अनावरान करते हुए थाना हैदराबाद पुलिस टीम द्वारा तीन व्यक्तियों क्रमसाह अमित कुमार भलूर्फ बिरेंद्र एबम अपिल क कुमार को ग्रफतार किया गया जिनके दौर अपने जुर्म का एकवाल किया गया है और इनकी निशान देही पर म्रतक मंगल का मुवाइल फून बाहत्या में प्रियुक्त कुलहाडी बरामद हुई है दिना अटरा अगस्त की रात्री में थाना हैदराबाद छेत्रा अंतरक इस घटना के संबंद में तत्समय थाना हैदराबाद पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पजिकित किया गया था और हैदराबाद थाना की पुलिस के द्वारा घटना का सफल अनावन करते हुए तीन अभियुक्तों को जिनके नाम अमित भल्लू और अपिल हैं उनको गि अभियुक्ता के संबंद में जुल्म को इकबाल किया गया है और उनकी निशान देही पर मिर्तक का मुबाइल फोन और घटना में प्रियुक्त आला कतल पुलाडी पुलिस के द्वारा बरामत की गई है सब यह विक्तों को ग्रिफतार करके नाई खिरासत में भेजा जा रह लखिमफुर खीरी से विरोचीफ महिस कुमार पांडे की रिपोर्ट